Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको बहुत ही प्यारा सा sleeves design बनाना बताऊंगी, वो भी बहुत ही आसान तरीके से, और ये स्लीव्स बनने के बाद बहुत ही सुंदर लगता है। तो चलिए वीडियो के स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हमने डोरी बना ली है और टू इंच लंबाई टू इंच चौड़ाई चौकोन शेप में कटा हुआ फैब्रिक लेंगे और इसको कॉर्नर से फोल्ड कर देंगे और मिडिल में इस डोरी को अटैच करते हुए यहाँ पर स्टिच कर लेंगे। पहले यहाँ पर लॉक कर देंगे, उसके बाद इसको कटिंग कर लेते हैं। कटिंग करने के बाद इसको बाहर की तरफ खींचेंगे और कुछ इस तरीके से बना लेना है। अब फिर से चौकोन शेप में कपड़ा लेंगे और इसको कॉर्नर से फिर फोल्ड करेंगे। तो यहाँ पर देखिए डबल फोल्ड हमने कर दी है। डबल फोल्ड करने के बाद कुछ इस तरीके से इसको सिलाई कर लेते हैं। सिलाई करने के बाद देखिए जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसे हम कट कर लेंगे। कट करने के बाद कुछ इस तरीके से इसको बाहर की तरफ निकालना है और जो कॉर्नर होता है वो बहुत ही अच्छी तरीके से निकालना ज़रूरी है। तो यहाँ पर सुई के मदद से हम इस कॉर्नर को बाहर की तरफ निकाल लेंगे। तो कुछ इस तरीके से ही हमें यहाँ पर हर एक डिज़ाइन को निकाल लेना है। अब देखिए यहाँ पर सुई धागा के मदद से हम यहाँ पर छोटा बड़ा मोती के सहायता से इस डिज़ाइन को क्रिएट करेंगे। तो कुछ इस तरीके से हमने यहाँ पर मोती ले ली है और नीचे के ओर से थोड़ा सा यहाँ पर धागा को छोड़ देंगे और नीचे के ओर हमारा जो मोती है वो दिखा जाए, इसीलिए नीचे के ओर ही इसको लगा देंगे। फिर से हमें लगभग हाफ इंच से एक इंच दूरी पर इस सुई को बाहर की तरफ निकालना है और एक इसको लेकर यहाँ पर अच्छी तरीके से लॉक कर देंगे। लॉक करने के बाद फिर से हमें दो मोती लेना है, एक बड़ा और एक छोटा। तो पहले बड़ा वाला के सिलाई करेंगे, उसके बाद छोटा वाला अटैच करते हुए इसको उल्टा करते हुए फिर से सुई के मदद से इसको बाहर के तरफ ला देंगे। तो ऐसे ही कुछ इस तरीके से ही हमें हर एक लटकन को तैयार कर लेना है। तो चलिए फटाफट से इस लटकन को तैयार कर लेते हैं। तो फिर से हमें एक से हाफ से एक इंच छोड़ना है और यहाँ पर देखिए फिर से एक लटकन हमने ले ली है और यहाँ पर इसको पहले लॉक कर देंगे। ऐसे ही हमें लटकन को तैयार कर लेनी है। तो दोनों साइड में हम कुछ इस तरीके से इस लटकन को तैयार कर दी है। अब हमें बॉर्डर तैयार करना है। बॉर्डर तैयार करने के लिए लंबाई है चौदह पॉइंट फाइव इंच और इसको चौड़ाई है फाइव इंच। अब कुछ इस तरीके से इसको थोड़ी सी फोल्ड कर देंगे और यहाँ पर इसको सीधा स्टिच कर लेते हैं। एक साइड स्टिच हो चुकी है, अब दूसरे साइड में भी इसको सीधा स्टिच कर लेंगे। अब नीचे के ओर कुछ इस तरीके से जो गोटा पट्टी लेस होता है उसे हम यहाँ पर लगा लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, कुछ इस तरीके से गोटा पट्टी लेस को लगा लेना है दोनों साइड। तो अभी तक भी चैनल के सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल के सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन ज़रूर से प्रेस करना। जब भी हम नए नए वीडियोस को अपलोड करेंगे सबसे पहले मिले आपको। तो देखिए कुछ इस तरीके से इसको कटिंग कर लेंगे और हमारा जो बॉर्डर है वो रेडी हो चुकी है। अब ऊपर वाला पार्ट तैयार करना है तो इसको डबल फोल्ड करते हुए बिछा दी है और इसका लंबाई मेजरमेंट करेंगे। इसका लंबाई है सत्रह इंच और इसका चौड़ाई है एट पॉइंट फाइव इंच। अब यहाँ से हमें थ्री पॉइंट में एक निशान लगाएँगे। निशान लगाने के बाद कुछ इस तरीके से इसको शेप देना है। नीचे की ओर से सेवन पॉइंट पे निशान लगाएँगे और इसे कट कर लेते हैं। अब छोटा सा यहाँ पर कटिंग कर लेंगे। मिडिल पॉइंट पे भी छोटा सा कट लगा देंगे। कट लगाने के बाद कुछ इस तरीके से इसको खोलना है और यहाँ पर देखिए छोटा छोटा प्लेटेस हम लगाते जाएँगे। अब जितना छोटा प्लेटेस यहाँ पर लगाएँगे उतना ही आपका जो स्लीव्स को लुक है ऊपर वाला खूबसूरत लगने वाले हैं। तो देखिए हमने कुछ इस तरीके से एक साइड प्लेटेस कंप्लीट कर दी है। अब दूसरे साइड में भी सेम प्रोसेस फॉलो करते हुए जहाँ पर हमारा सेवन पॉइंट में छोटा सा कट लगी हुई है वहाँ तक इस प्लेटेस को डालना है। तो दोनों साइड को जो हमारा प्लेटेस है वो यहाँ पर सेट हो चुकी है। तो चलिए इसको स्टिच कर लेते हैं। नीचे वाला भाग जो है हमारा लग चुकी है तो इसको स्टिच कर दी है। अब ऊपर वाला कुछ इस तरीके से अच्छी तरीके से सेट करना है। सेट करने के बाद यहाँ पर इसको भी स्टिच कर लेते हैं। तो एक साइड हमारा सेट हो चुकी है, अब दूसरे साइड को भी सेट कर लेंगे। दोनों साइड सेट करने के बाद स्टिच कर दी है। अब जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसे हम कट कर लेंगे।
कट करने के बाद हमारा जो बॉर्डर है, इस बॉर्डर को इसके साथ ऊपर पे रख देंगे और यहाँ पर इसको सीधा स्टिच कर लेते हैं। आप चाहो तो यहाँ पर डबल सिलाई भी लगा सकते हैं। तो देख ही सकते हैं फ्रेंड्स, हमारा जो बॉर्डर है वो फाइनली यहाँ पर लग चुकी है। अब इसमें हमने जो लटकन बनाए हैं कुछ इस तरीके से इस लटकन को डोरी हमने थोड़ी सी ज़्यादा बढ़ा ली है क्योंकि इस डोरी के मदद से एक डिज़ाइन क्रिएट करेंगे। तो पहले डोरी को एक भांज करते हुए मिडिल में स्टिच कर लेते हैं सुई धागा के मदद से। तो कुछ इस तरीके से स्टिच करने के बाद फिर से इसको डबल कर लेंगे एक फोल्ड करते हुए और यहाँ पर फिर से इसको स्टिच कर लेंगे। अब दूसरे डोरी को भी सेम कुछ इस तरीके से फोल्ड करते हुए स्टिच कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जो हमारा डोरी के एक खूबसूरत सा लुक बन चुकी है। तो चलिए फटाफट से इसे कंप्लीट करते हुए आप सभी को दिखाएंगे इसको फाइनल लुक। तो यहाँ पर हमने एक बड़ा वाला मोती यूज़ की है और चारों जो साइड है यहाँ पर छोटा-छोटा मोती लगा दी है। देखने में काफ़ी कूल लग रही है। तो चलिए इसको कंप्लीट करने के बाद इसका जो लुक है वो बहुत ही सुंदर आती है। नीचे के ओर से हमने धागा को लॉक कर देंगे। अब यहाँ पर हमारा जो स्लीव्स है वो रेडी हो चुकी है। देख ही सकते हैं इसका फाइनल लुक। वीडियो अगर पसंद है तो वीडियो के एक लाइक जरूर करना। Thanks for watching my videos. और अभी तक भी चैनल के सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल के जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल नोटिफिकेशन जरूर से प्रेस कर देना।